हेलो दोस्तों मैं आरीफ और यह आपका यूटूब चैनल पॉलिटिकल अकाड़िक स्टडीज तो आज आपके सामने में यह वीडियो लेके आ रहा हूँ तो आप सभी को पता है जैसे की इंटर्नल एसेस्मेंट आपके स्टार्ट हो गए है और इंटर्नल एसेस्मेंट की मैं पिछली बार भी फास सेमेस्टर में भी आपकी वीडियो बना कर आंसर बता कर आपकी हल्प की थी और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें proper में login का तरीका आपको बताऊंगा कैसे आपको assessment start करना है और आपको answer भी तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से request करूँगा कि आप पहले पूरी वीडियो देखे उसके बाद अपना assessment start करे क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है कि question जो serial number में बता रहा हूँ वो serial number question आपके नहीं होते हैं आगे पीछे होते हैं और इधर वीडियो आप start कर देते हैं इधर आप question answer करना start करते हैं तो उसके कारण जो है दिक्कत बहुत आती है कि आपको जो मैं answer बता रहा हूँ वो पीछे चला जाता है जो आपके पास question आया है वो दूसरा आया है तो इससे बच्चे बोलता है कि नहीं sir ये question नहीं थे जो question हम कर रहे हैं तो इसमें आपसे यही request है कि पहले proper video देखे login का तरीका देखे और assessment कैसे start करना है और Hindi English की भी थोड़ी problem आ रही है इस बार क्योंकि maximum जो आपके assessment है जो subject के assessment है जो political science or history हो सब English में ही आ रहे हैं तो आप जो है थोड़ा से देख ले क्योंकि मैं भी आपको जो assessment जिस भी language में है वो करके दिखाऊंगा हिंदी में होगा हिंदी में भी English में होगा English में भी तो जो English वाले बच्चे हैं जो Hindi वाले बच्चे हैं अगर वो paper आपको English में देखने को मिल रहा है assessment तो आप उसको पहले proper video देखे देखने के बाद आप easily बत देख कर सकते हैं उसको question answer अपने notebook में लिख ले और फिर अपना कर सकते हैं तो हिंदी और English वाले सही बच्चे कर सकते हैं तो आईए चल स्टार्ट करते हैं अपना assessment तो assessment स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरी video जो है चैनल को subscribe नहीं किया है वो मेरा चैनल subscribe कर ले like करे, share करे और इस video को अपने जाज़ जाज़ दोस्तों के अंतर share करे तो मैं पूरा तरीका बताऊंगा कैसे आपको login करना है तो सबसे पहले आपको कोई भी browser के उपर आजाना है चाए mozilla firefox हो, google हो microsoft office हो, कोई भी हो आपको आजाना है, search करना है सीधा प्रज्यान प्रज्यान col.du.ac in जैसे आप ये click करेंगे, आपके computer screen पर या आपके phone screen पर जो first website आईगी डैनिवर्स्टी ओफ ओपर लर्निंग ये जैसे आप start करेंगे, तो ये प्रज्यान की जो है website आपके सामने खुल गई है, यहाँ आप देखोगे login का option है, तो आपको login करना है जैसे login का option दिखा रखा है इससे previous video के अंदर मैंने forget password का बताया कि अगर आपका password forget नहीं, आपका password नहीं पता है आपका login नहीं हो रहा है या आपकी ID disable हो गई है, तो आपको forget password पर करना है, और आपको यहाँ पर same वही ID जो आपकी 2324 जिससे भी start हो रही हो डालनी है and then आपको फिर यहाँ से यह capture डालना है, capture डालने का तरीका यह है, कि आपको कोई भी space नहीं डालना है जिस भी तरीके का लिखा हुआ है, same आपको डालना है, और reset password पर आपको click कर देना है, आपकी mail जाएगी, mail के उपर जो link जाएगा, link जाने के बाद आपको उस पर click करके password बनाना है पर previous मेरी वीडियो देख ले, तभी आप यह कर पाएंगे, तो assignment start करने के लिए, आपको user name के अंदर जो भी आपका user name है, यानि कि जैसे 23201 और उसके बाद जो भी है, add the rate के बाद sol minus है, फिर du dot, फिर ac dot in है, password जो भी आपका है, password आपको डाल लेना है, और उसके बाद आपको submit पर click कर देना है, जैसे आप submit पर click तरेंगे, तो ऐसा interface आपके सामने खुल के आ जाएगा, अगर left side में आप देखेंगे, welcome आपका नाम लिखा आएगा, और right side में आप देखेंगे, तो आपको चार option दिखेंगे, जिसमें course enrolled जो option है, आपको इसपे click करना है, जैसे आप इसपे click करेंगे, तो नीचे थोड़ा सा scroll करेंगे, scroll करने के बाद, जैसे कि आज हम करने जा रहे है, political science का Indian government and politics का paper, तो आईए चलते हैं, हम start करते हैं, हमें political science का assessment, जैसे कि आप देख रहे हैं, कि assessment पे जैसे हम आपना करजर लेके आ रहे हैं, mouse लेके आ रहे हैं, तो 0% लिखा आ रहे हैं, तो हमें क्या करना है, कि हम political science का Indian government and politics का second semester का paper करने जा रहे हैं, तो इसमें सबसे पहले आपको launch जो लिखा हुआ है, launch पे click कर देना है, जैसे आप launch पे जाएंगे क्लिक करेंगे, वैसे आपको assessment semester 2 लिखा हुआ, दिखाई देगा, और left side में political science, Indian government and politics का option आएगा semester 2, तो आपको start assessment कर देना है, आप यहाँ देखने वाली बात यह है, कि आपको 45 minute का duration मिलेगा, time मिलेगा, 70 marks का paper होगा, 35 question आएंगे, इनकी पर question 2 marks, और आपको 2 attempt मिलेगे, करने का तरीका से पहले थोड़ा सा, मैं थोड़ा description बता देता हूँ, जैसे कि हम अभी इसको start assessment करेंगे, start assessment करने के बाद new window आपके सामने खुल के आ जाएगी, जैसे यह new window आपके सामने खुल गई है, आपको यहाँ दोको जो instruction दिये हुए है, बहुत अच्छी से पढ़ लेने है, जैसे कि white का मतलब है कि अभी आपने visit नहीं किया है, question के ऊपर red का मतलब है, आपने answer नहीं दिया है, और आपको green option जब तक नहीं हो जाएगा, तब तक आपको वो answer करना है तो देखो इसमें अभी language का ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है, अभी तक मेरे इसाब से इसमें सिर्फ English का ही option है, हिंदी का option नहीं है, तो इसमें नीचा को click करना है, I have ready to understood instruction and the agree for them, I am being to ready पे click कर देना है, और यहाँ पर भी मैं देख पा रहा हूँ, तो कहीं पर हिंदी या English का option नहीं आ रहा है, सीधा जो English का है, वो ही option आ रहा है, तो हमारे पास जो option है, हम उसी से इस चीज़ को करने की कोशिश करते हैं, कि English का ही option है और English में ही हम इसको करने की कोशिश करेंगे, तो यह रहा हमारा first question screen पर, तो question यह है कि who was the first president of Indian Women Association, Association form in 1917, 1917 के अंदर जो Indian Women Association form किया था, तो उसके पहले अध्यक्ष कों थे, तो जो Annie Besant है, वो इसकी पहली अध्यक्ष थी, Indian Women Association की, तो जो मैं बता रहा हूँ, अगर आपको screen पर नहीं भी दिख रहा हो, तो मैं पढ़कर भी बता रहा हूँ और answer भी बता रहा हूँ, इसको ध्यान से सुन ले, तो इसका option जो second है, Annie Besant, वो इसकी first president थी, 1917 के अंदर Women Indian Association की, आपको क्या करना है, काफी सारे बच्चे, पहले screen को ध्यान से देख ले, मैं कहां क्या क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैंने फर्स्ट कोशन का answer क्लिक किया, तो यहां red हो गया, option पे, choose question पे, और आपको देख नीचे चार option, तीन option दियो गे, mark and review answer, यह नहीं करना है, clear response भी नहीं करना है, आपको save and next पे click करना है, देखो save and next पे click करेंगे, second question आ और फर्स्ट कोशन का जो है, आप देखेंगे, answer लग गया है, यानकी green हो गया है, इसका मतला आपका answer यह हो गया है, second question जो है, हमारा वै, who was the first elected president of the Indian constant assembly, यानि कि भारत के, जो सविधान assembly, सविधान सभा बनाई जाए थी, उसके जो चुने हुए, पहले रश्ट पती कोन थे, तो वो थे, डॉक्टर राजेंदर प्रशाद, आपको second पे click कर देना है, और third question है हमारा, who has written the book named गुलामगरी, गुलामगरी जो book है, वो किस ने लिखी है, तो वो लिखी है, जोती बाफुले ने, तो जोती बाफुले जो answer है, उस पर click करेंगे, save and next पर click करने के बाद, question number four, question number four जो है, वो यह है कि, who was the chairman of the state recognition committee, तो इसमें चार ओफसन है, फैजल अली है, परिखर है, पटेल है, नेरु है, तो इसमें है, फजल अली जो है, इसके, इसका correct answer रहेगा, और आपको save and next पर कर देंगे, तो इस तरह के से हमारे चार question complete, पांचवा question यह है कि, which of the flowing committee suggested to incorporated fundamental duty in the constitution, तो इसमें है, हमारा Swern Singh committee आएगा, and Swern Singh committee पर click करके, आपको save and next कर देना है, and the question number six, who appoint the lokaat and lokaupyat, तो यह आता है, जो governor होता है, किसी भी state का, वो lokaat को appoint करता है, फिर आपको next question पर जाना है, श्री कृष्ण कमीशन is related to the recognition of which state, तो जो स्री कृष्ण कमीशन था, वो तेलंग न जो नया state बना था, उसको बनाने के लिए recognition था, तो यह आप सभी को पता है, कि आंदरपरदेश में से ही तेलंग न निकला है, तो इसमें तेलंग न ओफ्षन नहीं है, तो इसमें हम आंदरपरदेश है, तो आंदरपरदेश इसका correct option होगा, and the seven next, next जो हमारा question है, वो है, which one of following writ is issued by the court in case of the illegal detention of the person, तो जैसे भी किसी भी व्यक्ति को illegally जब पकड़ा जाता है, तो उस स्थिती में court कौन सी writ जारी करता है, तो court के पास चार परकार की writ होती है, heaviest corpus है, memandus है, satirio है, and curtorento है, तो इसके अंदर जो heaviest corpus है, वो court जारी करता है, अगर 24 घंटे के अंदर अंदर, जिस भी व्यक्ति को पकड़ा गया है, उसको court के सामने प्रस्तूत करना होता है, question number 9 है, emergency under article 356 is imposed by which one of, तो जो article 56 है, वो जो है, provision है, emergency, यनि की आपातकालीन सक्तियां, राष्टपती को में नहीं है, तो तीम परकार की आपातकालीन सक्तियां होती है, 356 उनमें से एक है, तो ये राष्टपती की होती है, राष्टपती के अंदर नहीं होती है, तो राष्टपती इसका, यनकी president इसका correct option होगा, question number 10 है, high court issued written under the article, जो भी written article के तहत, जो भी written, जो है, court written जारी करता है, वो करता है, 226 के तहत, इसके बाद आजाता है, हमारा next question number 11, the heart of and soil of Indian constitution, तो डॉक्टर भीमरावंबेटगर ने आप सभी को पता होगा, कि सविधान की आत्मा और हर्दे कहा है, article 32 को, यनकी right to constitutional remedies, यनकी सविधान्यों का अधिकारों का अधिकार, article 32, जिसमें भीमरावंबेटगर ने कहा है, कि ये heart and soil of Indian constitution है, next question number 12, what is a maximum allowed duration between the last session of the dissolve log sabha and the recall for the log sabha, यनकी जो भी log sabha चल रही है, जब उसको dissolve कर दिया जाता है, तो अगली log sabha को बुलाने में कम से कम कितना समय होना चाहिए, जादे कितना समय हो सकता है, तो उसमें 6 महीने से पहले पहले या 6 महीने तक बुला ले ली चाहिए, इसका option होगा, इसके बाद है question number 13, the book हिंसोरा is written by home, तो हिंसोरा जो है राष्टपिता महत्मा गांधी जी ने इसको लिखा था, महत्मा गांधी जी कि यह सब से रिनॉल्ड पुस्तकों में से एक पुस्तक है, तो इसका जो option होगा महत्मा गांधी, next है, in which part of Indian constitution fundamental right is provided, यनि कि सविधान के अंदर, जो है, मौली का दिकार कहां दिये गए हैं, तो मौली का दिकार part 3, यनि कि भाग तीन के अंदर मौली का दिकार दिये गए हैं, the executive power of the union is vested in one of the, तो जो union power है, union power है, executive union की विधाइका की, वो किस के पास है, वो है, राष्टपती के पास, save and next कर देंगे, and next, question number 16, the chief justice and the judge of the high courts are appointed by which one of the flowing, किसी भी high court की, अगर हम chief justice की बात करें, तो उनको भी राष्टपती ही appoint करते हैं, तो इसमें, president of the, आ जाएगा answer, question number 17, अगर आप देखेंगे, screen पर आपकी, the idea of constant assembly, to form of, the form of constitution of, for Indian, Indian first mooted by, तो M.N. Roy, इसका answer हो सकता है, तो maximum ये भी हो सकता है, 1927 में M.N. Roy ने the idea दिया था, constant assembly का, तो इसका ये answer है, M.N. Roy, है, ठीक है, क्योंकि देखो, teacher भी 100% right नहीं होता, एक आद question गलत हो सकता है, तो आपका maximum है कि एक आद question से जादे गलत नहीं होगा, question number 18 में, which of the following is correct, which respect of the right against exploitation, तो इसमें four statement दिए हुई है, prohibition of the traffic in the human being enforced labor, second है, इसमें, freedom as a payment of the tax and the promotion of the any particular reason, religion, and the third one is the protection of the interest of minorities, and the fourth one is equality before law, तो इसका जो answer होगा, वोगा, prohibition of the traffic human being and the forced labor, The next question is 19, directive principle of the state policies are, the first option is enforced by the law, तो यह बिल्कुल होई ही नहीं सकता कि, किसी भी परकार के law से enforced किया साथ जा सकता है, कि नहीं किया जा सकता, not enforceable to the law, यहीं हो सकता है कि इसको किसी भी परकार से law के द्वारा enforceable नहीं किया जा सकता, question number 20, provision of the direct defense of the state policies was borrowed by, तो यह सीधा सीधा first option ही है, इसका Irish constitution है, Irish constitution के अंदर से ही भारत में दिती जिदेशक शिद्धानतों को लिया गया है, fundamental duties are certain by, तो यह सीधा सीधा आजाता है, part 4A and article 51A, इसका first option है, and the next question is 22, which of the following article deal with the tenure of the president, तो president के, जब हम tenure and के उनके कितने वर्स तक अभधी तक वे राष्टपती बने रह सकते हैं, तो article 56 के अंदर राष्टपती के कारी अभधी के बारे में बताया गया है, the government of India Act 1990 was known as, जो government of India Act था, वो Mont, Montage Champsford, जो reform है, उससे हम को देखने को मिलता है, and the next question is 24, the constitution of India was adopted by the constant assembly, तो यह हुआ था 26th of November, तो 26th November 48 नहीं है इसका आंसर, इसका आंसर होगा 26th November of 1949, 1449, the next question is, which article of the constitution abolish untouchability, जो जो छुआ छूत को खतम करने को लेकर भारती सविधान में कौन से article को दिया गया है, तो article 17 जो है, 17 जो है, उसमें आपका abolition of the untouchability का दिया हुआ है, question number 26, the first state form based of the language, जो पहला राज्य भाशा के आधार पर अलग हुआ था, वो है आंध्रपर्देश, तो आंध्रपर्देश इसका आंसर होगा, next question is, which one of the following article deal with the tenure of the president, ये question repeat हुआ है, वो मैं answer बता चुका हूँ, article 56, तो next question is, who was not a member of JVP committee, तो JVP committee में नहरू जी भी थे, पतेल जी भी थे, और सितर अमियें भी जी थे, लेकिन राजिंदर परसाद जी इस committee में नहीं थे, next question जो है हमारा आएगा, जैसे next click करेंगे, when was Haryana separated from Punjab as a state, तो Punjab से अलग होने वाला जो राज्य था, पंजाब से अलग होएते हर्याना, 1966 में, तो 1966 से correct option होगा, the next question is, which of the following article of the constitution, as a director, directed to the established uniform civil court, जो सामान सहीता, जिसको हम बोलते हैं, तो वो article 44 में है, next, करके इसको, question number 31, the chipko movement was initiated by which place, जम्मो कश्मीर है, पतना है, भुनेश्वा है, हिमालियन, तो गड़वाल के जो हिमालियन, परदेश से, जो है, chipko movement start हुआ था, जो संदरलाल भूगुना और महिलाओ का, इसमें भ्लूत कूर्ब योगदान रहा है, article 32, which of the following article in Indian constitution, deal with the constitution of the parliament of India, तो जब हम parliament की बात करती है, तो वो है article 79, इसके बाद next question है, which of the following article of the constitution, certain fundamental duties, तो आप सभी को पता होगा, article 51A जो है, वो fundamental duties, यानि की, जो मौलिक कर्तव्यों की बात है, वो सविधान के 51A के अंदरगत बताया गया है, next question है, the objective resolution and the outline of the philosophy of Indian constitution was formed in the constant assembly, तो ये पंडेजवालाल नहरू ने सविधान सभा में खड़े होकर, जो philosophy of Indian constitution है, उसको पढ़ा था, तो इसका पंडेजवालाल नहरू, इसका option correct होगा, and this is the last question of our assessment, which is the oldest known system designed by the reversal of the citizens' governance, यानि की लोगों की सिकायत सुनने के लिए, जिस भी चीज को बनाया गया था, डिजाइन किया गया था, तो abuse man, जो है system हो, दुनिया का सबसे पुराना system माना जाता है, तो इस तरीके से सबसे पहले जैसी आप सारे question कर लेंगे, तो आपको देखेगे answered 35, answered एंकी green का, जो है उसमें 35 लिखा हुआ है, जो है आपके green हो चुके है, green होने के बाद आप नीचे देख पा रहे है, submit का option है, और आप पहले यह देख लें कि सभी green है या नहीं, उसके बाद आपको नीचे submit का option दिख रहा है, submit के option पर click करना है, यहाँ आप देखेंगे कि number of question 35, answer भी आपने 35 का किया है, answer नहीं, किन का answer नहीं का, zero का answer नहीं किया, कोई ऐसा नहीं छोड़ा, तो आपका इन दोन option में, पहले और दूसरे option में 35-35 लिखा होना चाहिए, और नीचे आपको yes पे click कर देना है, जैसे आप yes पे click करेंगे, click exit assessment to close the window, तो यह आपका assessment complete हो चुका है, वापस आप यहां जाएंगे, और आप देख पाएंगे attempt number, तो आपका एक attempt हो चुका है, ठीक है, और left side में देखेंगे, 100% भी लिखा रहा है, इसका मतलब यह assignment हमारा 100% हो गया है, आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो, तो जाद जाद अपने दोस्तों के अंदर शेयर करें, मेरे चैनल को subscribe करें, थैंक यू, एवन,